इस मूवी की शुरुआ आप में दिखाते हैं कि चीटियां लड़ाई की तैयारी कर रही होती हैं और चीटियों ने कुछ रासाइने कहतियार बनाए होते हैं जिससे कि वो कतलियां मचाएंगे लेकिन आने वाले समय के लिए ये एक ऐसा युद्ध हो जाएगा जो की हमेशा चलता रहेगा और आखिर में सब मारे जाएंगे इसके बाद दिखाते हैं कि एक साधी सुदा जोड़ा पिक्निक के लिए एक सुमसान जगे पे गया होता है और वहां की ताजी हवा और फलों के मजे ले रहे होते हैं तभी वहां पर जो औरत होती है वो कहती है कि उसे ऐसा लग रहा है कि जैसे वो प्रेगनेंट है तभी उसका पती जल्दी से अपनी चीज़ें उठाता है और उसे कार की ओर लेके जाने लगता है लेकिन वो जल्द वाजी में अपना कंबर और कुछ खाने की चीजे वहीं पर छोड़ कर चले जाते हैं और इसी दोरान दिखाते हैं कि जंगल में कीड़े अपनी मस्त जिंदी की गुजार रहे होते हैं लेकिन तभी तीन छोटी लेडी वक्स अंडे से निकल कर जमीन पर गर जाते हैं उनके माता पिता उड़कर अपने बच्चों के पास जाते हैं और वो अपने बच्चों को उड़ना सिखाते हैं पहले तो लेडी वक्स के बच्चे अच्छे से उड़ने ही पाते उन मेंसे एक उन्ने की कोसिस करता है लेकिन वो चटान पर गर जाता है लेकिन जल्दी से बच्चे अपने माता पिता की नकल करते हैं और अच्छे से समझ जाते हैं कि उन्हें उड़ना कैसे है उनका परिवार घास और नदियों के उपर से उड़ते हुए मस्त मजे में जा रहा होता है लेकिन तभी अचानक से छोटी लेडी बक्स को जाडियों के पीछे से किसी के हसने की आवाज आती है और वो उस आवाज का पीछा करती है जिसकी वज़े से वो अपने परिवार से दूर हो जाती है वो एक छोटी सी मख्य का पीछा करती है जो की खुसी से हस रही होती है और वो उसका पीछा करते करते जंगल से काफी दूर चली जाती है मक्षी जैसे ही एक जगे पे बैठती है तो लेडी बग भी उसके पास आकर बैठ जाती है और मक्षी से बात करने की कोशिस करती है कि तभी वहाँ पर चार बड़ी मक्षी आ जाती है और वो लेडी बग को घेर लेती है और बड़े ही खतरनाक धंसे भिन्वनाने लगती हैं जैसे कि उसको खाने वाली हो और बेचारी डरी हुई लेडी बक वहां से छलांग लगाती है और उनसे बचने की कोशिस करती है लेकिन वो उसका पीछा नहीं छोड़ती लेडी बक को अपनी ताकत के बारे में पता नहीं होता और तभी वो एक चटान से जाकर टगरा जाती है और एक दरार में गिर जाती है और इसके कारण उसका एक पंख तूट जाता है अब मक्खियां उस दरार के पास काफी देर तक रुकती हैं लेकिन थोड़ी दिर बाद वो वहां से उड़कर चली जाती है अब जैसे ही लेडी बक अपने होस में आती है तो वो उड़ने की कोशिस करती है लेकिन उसके लिए अपने एक ही पंख से उड़ना इतना आसान नहीं होता अब साम हो जाती है और वहां पर बारिस होने लगती है और अब बेचारी लेडी बक उस दरार से बाहर निकलती है और मदद के लिए चिलाने लग जाती है लेकिन उसकी मदद करने के लिए वहाँ पर कोई भी नहीं होता फिर वो बारिश से बचने के लिए किसी जगे पे छुपने के लिए खुले में भटक रही होती है तभी वो लोगों के द्वारा छोड़े गए उस चीनी के डुबे में छुप जाती है और वहीं पूरी रात बिताती है अब सुबह जोरदार भिनमिनानी की आवाज के साथ वो जाग जाती है और डुबे के बाहर जाकने लगती है और बाहर बहुत सारे कीड़े वहाँ पर रखे खाने को अपने साथ लेकर जा रहे होते हैं मक्षियां चिपस ले जा रही होती हैं तो खटमर कुकीज और कुछ माचिस के डुबे को ले जा रहे होते हैं लेकिन जल्द ही वो माचिस के डुबे को गिरा देती हैं और दूसरे खाने की चीजों के पीछे भागते हैं तभी दिखाते हैं कि काली चीट्रियों का एक जुन्ड वहां से गुजर रहा होता है और तभी उनके लीडर को चीनी की खुस्वू आती है और वो डब्बे की तरफ भाग कर जाता है उन्हें अपनी और आते हुए देखकर लेडी वग दोबारा से उसी डुबे में घुज जाती है लेकिन चीट्रियों का ध्यान लेडी वग पर जाता ही नहीं उनका लीडर्स चीनी को सुनता है और थोड़ा सा चकर देखता है और उसे चीनी को एक बार चकने से ही काफी खुसी मिलती है फिर वो अपने सवी साथियों को सिगनल भीशता है और वो उनसे कहता है कि बाकी के सामान को गिरा दो और सवी इस डब्बे की ओर आओ अब बाकी चीटियां ऐसा ही करती हैं वो डब्बे की नीचे एकटा होती हैं और उसे उठा कर अपने घर की ओर ले जाने लगती हैं इसलिए लेडी वक अब लंबी यात्रा पर नकल जाती है अब रास्ते में चीटियां उस डब्बे को जुकाती हैं इसकी बज़ए से चीनी के क्यूब्स उस लेडी वक के ऊपर घिर जाते हैं। वो रुकने की कोशिस करती हैं लेकिन तब तक चीटियां उस डब्बे को पत्थर से नीचे गिरा देती हैं। तो लेडी वक उस डब्बे से बाहर घिर कर बिहोस हो जाती है। अब चीटियां बिखरी हुई उस चीनी के क्यूब्स को एकटा करने लगती है और फिर उस लेडी वक की मदद करने के लिए जाती है इसी बीच एक छपकली की नजर उनके ऊपर पड़े जाती है और वो पत्थरों के ऊपर चड़कर उनके पीछे से चिलाने लगती है और चीटियां उससे डर कर चीनी के क्यूब्स के पीछे जाकर छुप जाती है अब चिपकली चीनी के लीडर के पास जाती है और उसको खाने के तयारी करने लग जाती है लेकिन तवी लेडी बग बापस से होस में आ जाती है और वो जल्द ही डब्बे के अंदर जाती है और लीडी बग से बाते करने लगती हैं लीडी बग उन्हें बताती है कि वो उड़ नहीं सकती इसलिए अब चीटियां उसे उनके साथ चलने के लिए कहती हैं और फिर इस तरह से वो अपना सफर सुरू करते हैं और अब जल्द ही गुसे बाली लाल चीटियों की नजर काली चीटियों के उपर पड़ती है वो उनकी तरफ गुसे से देखती हैं और काली चीटियों को रास्ता रुक लेती हैं और चीनी के डुबे की ओर बड़े प्यार से देखती हैं अब काली चीटियों का लीडर अपने सभी सातियों से रुकने के लिए कहता है वो डब्बे में से एक चीनी का क्यूब निकालता है और लाल चीटियों को गिफ्ट कर देता है अब वो जल्दी से वहाँ से भाग कर जाता है और अपने साथियों से उस डब्बे को वहाँ से कहीं दूर ले जाने के लिए कहता है अब लाल चीटियां बड़ी ही आगववूला हो जाती हैं क्योंकि उनको सारी चीनी नहीं मिलती इसलिए वो सभी मिलकर काली चीटियों का पीछा करती है अब काली चीटियों को इस बात का तब पता चलता है जब वो एक धलान के पास पहुँच जाती है फिर वो डब्बे के उपर चरती हैं और डब्बे को धलान से नीचे धकेल देती है लाल चीटियां जल्दी से एक सोड़ा की केन ढूरती हैं और उसके अंदर चली जाती हैं और फिर उसको धलान से ढखा देती हैं अब काली चीटियों का डबा और लाल चीटियों का केन पानी में गर जाता है और वो पानी के साथ बहने लगता है अब रास्ते में पानी का बहाफ तेज होने की बज़े से भी लाजचीटियां उनका पीछा नहीं छोड़ती तबी एक लहर के आने की बज़े से लीडी बग उस डबे से निकल कर पानी में गिर जाती है और पानी में एक मशली उसका पीछा करने लगती है अब लेडी बग उससे बचने के लिए जल्दी से पानी में नीचे की ओर जाती है लेकिन मशली उसका पीछा करते करते एक पत्थर से टकराय जाती है लेकिन फिर भी वो उसका पीछा नहीं छोड़ती अब काली चीटियां अपने नए दोस्त को बचाने का फैसला करती है इसलिए वो एक दूसरे का हाथ पकरती है और एक जंजीर बनाती है और इस तरह से वो लेडी बक को बचा लेती है अब इसके बाद उनके रास्ते में बहुत ही बड़ा जहरना पड़ता है इसलिए अब वो जल्दी से उस डबे के अंदर घुज जाती है और उसके बाद वो जहरने से नीचे गर जाती है मशली और लाज चीटियां भी उस डबे के पीछे पीछे उस जहरने से नीचे गर जाते है अब मशली और लाल चीटियों का कैन पानी में नीचे ही अटक जाता है लेकिन लाल चीटियों पानी में तैर कर वहां से बाहर निकल जाती है अब काली चीटियों और लेडी बग पानी से बाहर निकल जाती है और चीटियों के कीवों को भी बचा लिती है और वो बापस से अपने घर के रास्ते पर निकल पड़ते हैं अब जब वो रास्ते में चल रहे होते हैं तो लीडी बग को कुछ जानी पैचानी भिनमनाने की आवास सुनाई दिती है फिर वो पास में ही एक लीडी बग के जुंड को देखती है और उनको देखकर वो उपर उनने की कोसिस करती है लेकिन एक पंक होने की बज़े से वो ज़्यादा उपर उन नहीं पाती और फिर दुखी होकर वो बापस फिर से उन चीटियों के जुन्ड के पीछे जाने लगती है अब अगले दिन सड़क पार करते हुए लाल चीटियों उन काली चीटियों को देख लेती है और उनका पीछा करने लगती है काली चीटियों मौके का फायदा उठाती है और कार के इतने नज़दी काने के बावजूद वो रुकती नहीं है और लाल चीटियों का लीडर भी उनका पीछा करने से नहीं रुकता लेकिन उसके साथ की लाल चीटियां जो होती हैं वो कार को देखकर डर जाती हैं और वो अपने साथ ही लीडर के साथ नहीं जाती हैं और वो वहाँ से भाग जाती हैं और बड़ी ही मुश्कल से काली चीटियां कार के नीचे कुछले जाने से बच जाती हैं और जल्द ही वो अपने घर तक पहुंचने में काम्याब हो जाती हैं लेडी बग भी उनके साथ उनके घर में पहुंच जाती है और वो देखती है कि अंदर सभी बहुत ही ज़्यादा व्यस्त हैं अब हर एक चीटी अपने लाए हुए उस सामान को रानी के सामने रखती है अगर रानी उसके इस काम से संतुष्ठ होती है तो वो उसे एक अंडा देती है अब जैसे ही रानी चीटी को खाती है तो वो बहुत जादा खुस हो जाती है और धेर सारे अंडे देती है और इसी दोरान लाल चीटियों का लीडर काली चीटियों के घर का पता लगा लेता है और वो गुसे में अपनी रानी के पास भागता हुए जाता है और इस काली चीटियों के घर के ओर बढ़ रहे होते हैं अब रात भी हो चुकी है और काली चीटियों के बस्ती इस वक्त बहुत सांथ होती है लेडी वक के साथ सभी सो रहे होते हैं वो अपने परिवार के साथ एक घास के मैदान पे उड़ने का सपना देख रही होती है लेडी वक अपने परिवार को याद करते करते जाग जाती है और चीटियों के घर के सबसे उचे वाले हिस्से पर जाकर बैठी जाती है। वहाँ पहुंचकर उसे पता लगता है कि उसका दूसरा पंख अब बापस आने लगा है। इसका मतलब ये है कि जल्द ही वो लेडी वक्त दोबारा से उड़ पाएगी। वो इसकी बज़े से बहुत ही खुस होती है। अब सुबह के वक्त काली चीटियों को भिन मिनाने की आवाज आती है। इसकी बज़े से वो उठ जाती हैं। अब वो जब बाहर जाके देखती हैं तो देखती हैं कि लाल चीटियों की बहुती बड़ी सैना उनके घर की ओर आ रही होती है। और वो गोला वारूत फैकना भी सुरू कर देती हैं। अब काली चीटियों भी अपने बचाव के लिए रूई की गोलिया नमक उपर से फैकना सुरू कर देती हैं। लेकिन लाल चीटियों की हमले उनका ज़्यादा नुकसान करते हैं। अब हालात को देखते हुए चीटियों की रानी लेडी बक और चीटियों के लीडर को चीटियों के साइंटिस्ट के पास बेजती हैं। और अब वो इस समस्या के बारे में जानने के बाद अपने पास रखे हुए सामान को देखता है। तो उसको वहाँ पर एक माचिस की डब्बी और कुछ पटाके दीखते हैं फिर काली चीटियों भी उन पटाकों को अपने घर के ऊपर रखती हैं लेकिन उनके दुस्मन भी सांत नहीं रहते क्योंकि वो उनके घर के दर्वाजे पर हमला करने की तैयारी कर रहे होते हैं अब काली चीटियों का लीडर उस डब्बे को खोलने की कोसिस करता है और उसके बाद वो देखता है कि उस माचिस के अंदर तो सिर्फ एक ही माचिस की तिली बची हुई है और फिर वो माचिस के डब्बे पर बने उन निर्देसों को परता है और उस तिली को जलाता है और फिर वो उसको उस पटाके में लगाता है और उसके बाद वहाँ पर एक बहुती बड़ा विस्पोर्ट वो पटाका अड़कर उन लाल चीटियों के उपर जाकर गिरता है और धमाके की बज़े से बहुत सारी लाल चीटियां लाल हो जाती है लेकिन वो तिली जल्द ही भुच जाती है और इस धमाके से दुस्मन और भी जादा गुसा हो जाता है और आप बो काले चीटियों के उपर और भी ज्यादा खतरनाक तरीके से हमला करने वाले हैं तब ही उस लेड़ी वक को कुछ बात याद आती है उसे याद आता है कि कुछ ही वक्त पहले उसने इनसानों के छोड़े हुए उस माचिस के डुबे को देखा था फिर वो जल्दी से इस बात को चीटियों को बताती है और वो उसे बादा करती है कि वो उड़कर उस माचिस के डुबे को लेकर आएगी लेकिन वो कहती है कि मुझे उनने की सुरुआत के लिए थोड़ी सी मदद चाहिए और फिर चीटियां उसके लिए कागज का एक जहाज बनाती है और लेडी बग उसके उपर बैठकर उड़ना सुरू कर देती है और फिर काली चीटियां उसका जल्दी से बापस आने की उम्मिद करती है अब लेडी बग बिना किसी परेसानी के साथ उड़कर वहाँ पहुँच जाती है क्योंकि उसका दूसरा पंख आ चुका होता है अब वो उस माचिस के डबबे को उठाने की कोशिस करती है लेकिन उसकी नजर एक मकड़ी के उपर जाती है जो की धीरे धीरे उसकी ओर बढ़ रही होती है फिर वो मकड़ी उस माचिस के डबबे को उठा लीती है और अपने बिल की ओर लेकर जाती है और लेडी बग भी उसका पीछा करती है अब मकड़ी अपने घर तक साम को पहुँचती है वो एक खिलोने वाले किले में रहती है अब लेडी बग चुपचाप से उस मकडी के घर में घुच जाती है और अंदर जाके उसे पता चलता है कि उस मकडी को जाल बनाने के लिए माचिस की तिलियों की जरूरत थी लेकिन वो कुछ करने की सोस्ती उससे पहले ही एक मेंडक उसको पकड़ लेता है जो की खिड़की से उसे खीच रहा होता है अब लेडी बग अपने पंजे जट पटाती है और उस खिड़की को पकड़ लेती है लेकिन मेंडक उसे लगातार खीच रहा होता है जिसकी बज़े से खिलोने का महल उस मेंड़क के उपर गिर जाता है और वो मर जाता है अब लीडी बग भी भ्योस हो जाती है और वो फिर से अपने परिवार के साथ घांस के मैदान के उपर उड़ने का सपना देखती है अब जब उसे होस आता है तो उसे पता चलता है कि वो तो मकडी के घर में है और मकडी बहुती जादा खुस है क्योंकि वो मेलक मर गया और वो मन ही मन में सोचती है कि ये सब कुछ लेडी बग की बज़े से हुआ है इसलिए वो उस लेडी बग को कुछ खाने के लिए देती है और उसकी जरूरत को समझ कर उस माचिस की डब्बी को उसे दे देती है अब लेडी बग उस माचिस की डब्बी को पकरती है और चीटियों की मदद करने के लिए बापस जाने लगती है तभी रास्ते में उसे कुछ मक्हियां दिखाई देती हैं जो की एक और लेडी बग को बहुत जादा परिसान कर रही होती है अब ये देखकर वो उस माचिस के डब्बे को वहीं से छोड़ देती है और मक्हियों से निपटने के लिए उनके पास जाती है वो उन मक्हियों का ध्यान अपनी ओर खिसती है और उन्हें हाइवे के ओर ले कर जाती है वो एक दूसरे से बाते करती है और बहुती जल्द वो लीडी बग उस से बापस आने का वादा करती है अब माचिस के डब्बे को पकड़ कर वो पूरी तरह से तवा हुए उस चीटी के घर की और बापस बढ़ती है वो लाल चीटियों की सेना के उपर से उड़ती है और माचिस के डब्बे को काली चीटियों के घर के उपर लेकर जाती है चीटियों का लीडर उसका सुक्रियादा करता है और अब काली चीटियों लाल चीटियों के उपर माचिस के डबे से उन पटाकों को जला कर हमला करती हैं और पटाके घूम घूम कर जमीन पर गिरते हैं और धमाका करते रहते हैं और धमाके की बज़े से चीटियों के जहर के टेंक में बहुती बड़ा धमाका होता है जिसकी बज़े से लाल चीटियों को पीछे अटना पड़ता है अब लाल चीटियां तो हार जाती हैं लेकिन काली चीटियों के घर के आसपास बहुती तेज आग लग जाती है और काली चीटियां और वो बग घर के अंदर छुप जाते हैं लेकिन तभी उन्हें एक अजीब सी आवास सुनाई देती है एक हवाई जाज चीटियों के घर के उपर से उड़ता है और आग को भजाते हुए वहां से निकल जाता है आग तो भुजाती है लेकिन उस पानी के वज़य से चीटियों का घर भी तभा हो जाता है फिर बची हुई चीटियों और लेडी बग उस मलवे से बाहर निकलती हैं और चुप चाप अपने आसपास दिखती हैं और फिर धीरे धीरे से समय बीटता है और लेडी बग थोड़ी बड़ी हो जाती है और वो अपने उस दोस्त के साथ होती है जिसको कि उसने उन मक्यों से बचाया था उनके पांच बच्चे होते हैं जो की पहले ही उड़ना सीख चुके हैं लेडी बग का पूरा परिवार घास के मैदान के उपर उड़ता है और अपनी सांत जिंदगी मजे से जीता है और महनती काली चीटियां बापस से अपने घर को बना लेती हैं और यहाँ पर लेडी बग उन चीटियों को नहीं भूलती जिन्होंने की उसकी मदद की थी वो रोज एक सुन्दर सी जगे पे मिलते हैं और सूरज के डूबने का मजा लेते हैं और दोस्तों यहाँ पर यह मूवी खत्म होती है इस मूवी से आपको क्या सीखने के लिए मिला कमेंट करके जरूर बताईएगा अगर आप चैनल पे नए हैं तो सस्क्राइब करके जाईएगा नमस्कार